दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम aajkibaat के साथ मैं urmilesh. दोस्तों, आपने कभी फुटबॉल मैच में, हॉकी मैच में सेल्फ गोल होते हुए देखा? हमने तो देखा है और कई बार देखा है कि कैसे कोई खिलाड़ी अपने ही साइड में गोल मार देता है, क्योंकि वो चाहता है कि गोल बच जाए। किसी तरह गोलकीपर के हाथ में, अगर वो कल्पना कीजिए कि फुटबॉल है तो उसके हाथ में बॉल आ जाए, क्योंकि दूसरे खिलाड़ी गोल के अंदर बॉल लेकर जा रहे होते हैं। तो ये ऐसा अक्सर देखा जाता है, छात्र जीवन में भी हमने देखा, बाद में भी देखा। तो वैसा ही सेल्फ गोल जो हॉकी और फुटबॉल में कई बार हो जाता है, वैसा ही हमारी कांग्रेस पार्टी, देश की सबसे पुरानी पार्टी और सबसे अधिक अधिक दिन तक जो सत्ता में रही है, वो पार्टी अक्सर सेल्फ गोल करती रहती है। पहले नहीं करती थी, पहले कम करती थी, आजकल बहुत फ्रीक्वेंट है। अब उदाहरण के तौर पे जयपुर, जयपुर में दोस्तों सेल्फ गोल का एक बहुत ही ज्वलंत उदाहरण है। जयपुर में क्या हुआ, बीते रविवार यानी 25 सितंबर की शाम अच्छा खासा तमाशा हो गया। गजब का सेल्फ गोल, गजब का तमाशा। इस तमाशे की आयोजक प्रायोजक थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। ये वो पार्टी है जिसके पास सबसे अधिक पढ़े लिखे भद्रजन या एलीट पृष्ठभूमि के नेता बताए जाते हैं। पर 25 सितंबर को जयपुर के उस तमाशे, अगर देखा जाए उस तमाशे को, तो कांग्रेस पार्टी उसमें स्वयं ही तमाशा बन गई। दोस्तों, अब 48 घंटे बाद यानी 27 सितंबर से पार्टी अपने उस तमाशे को अब उसको किसी तरह से संभालने पर जुटी हुई है। Rahul की पदयात्रा को जिस तरह एक धक्का पहुंचा जयपुर की घटना से, उसके बाद आलाकमान के भी होश उड़ गए और ashok gehlot जैसे उसके बड़े नेता, उनकी पार्टी, उनकी भी अपनी छवि डैमेज हुई। अब इस समय पार्टी, जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, अपने, अपने ही किए डैमेज को डैमेज कंट्रोल करने में लग गई है।
यानी यह एक ऐसी पार्टी में तब्दील हो गई है इन दिनों जो स्वयं अपना डैमेज करती है और फिर जब जनता में उसकी भद्द पिटती है तो डैमेज कंट्रोल में जुटती है। आखिर जयपुर में जो सियासी रायता फैला वो क्यों फैला और उसके लिए कौन जिम्मेदार है? बहुत सारी कहानियां अखबारों में चल रही हैं। टेलीविजन की तो बात ही छोड़ दीजिए, उनको तो news दिखाने से मतलब नहीं है, वो अलग तमाशा है। लेकिन अगर देखा जाए अंग्रेजी हिंदी के अखबारों की भी खबरें, तो उसमें ऐसा लगता है कि सारी की सारी जो गलती है वो ashok gehlot ने करी है। अरे भाई, ashok gehlot ने क्या गलती करी है, आप बताइए। इस पार्टी को, कांग्रेस नाम की पार्टी को चलाने की जिम्मेदारी क्या ashok gehlot पर है? जब वो कांग्रेस के अध्यक्ष बनेंगे तो उन पर होगी। आज की तारीख में तो आलाकमान जिसको कहते हैं उस पर है, और आलाकमान का मतलब sonia gandhi, rahul gandhi और priyanka gandhi भी, वो भी पार्टी की जनरल सेक्रेटरी हैं। तो ये जो रायता फैला, मैं समझता हूं कि उस, उस रायते को फैलाने की जिम्मेदारी आलाकमान की है और रायते को और ज्यादा विकृत करने का जिम्मेदारी मैं समझता हूं कि कांग्रेस पार्टी के जो ऑब्जर्वर थे, जो कई राज्यों के ऑब्जर्वर होकर कमाल कर चुके हैं, वो ajay maken साहब की है। शायद वो गहलोत साहब से पहले से खफा थे कि उन्होंने राजस्थान से राज्यसभा में उनको क्यों नहीं भेजा, हरियाणा में चुनाव लड़ना पड़ा और हरियाणा में हार गए चुनाव। तो आइए देखते हैं दोस्तों कि क्यों और कैसे जिम्मेदार है कांग्रेस आलाकमान जयपुर में जो कुछ हुआ उसके लिए। दोस्तों 20 और 21 सितंबर को खबर आई, हमने दोनों दिन देखा कि आलाकमान गहलोत को कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने के लिए लगभग तैयार हो चुका है। हमने 21 सितंबर को इस विषय पर वीडियो भी बनाया था और newsclick के यूट्यूब पर जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। साथ में यह सवाल भी उठाया कि गहलोत अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष बनेंगे तो राजस्थान के चीफ मिनिस्टर का क्या होगा। ठीक 7 दिन पहले का हमारा वीडियो है। दोस्तों, सितंबर 21 को ही sonia gandhi ने गहलोत साहब को दिल्ली तलब किया। उनसे काफी देर बात हुई, तकरीबन डेढ़ दो घंटे। बताया जाता है कि उसमें priyanka gandhi भी आ गई थी। यहां से गहलोत साहब ने प्रेस को बोला कि वो कोचीन अब जाएंगे। क्यों जाएंगे कोचीन?
क्योंकि rahul gandhi उस समय कोचीन में थे और वो मशवरा करने गए। उन्होंने ये भी कहा कि वो जा, जाकर ये कहने वाले हैं कि उन्हें अध्यक्ष बनाने के बजाय या किसी और को अध्यक्ष बनाने के बजाय rahul gandhi स्वयं पार्टी के अध्यक्ष बने और हमारी सारी कांग्रेस कमेटियाँ राज्यों की ये कह चुकी हैं रिजोल्यूशन पास करके कि rahul gandhi ही बने। तो वो कहने जाएँगे कि rahul gandhi पुनर्विचार करें अपने फैसले पर, क्योंकि उन्होंने फैसला कर लिया था कि वो नहीं बनेंगे। इसके बाद क्या हुआ? वो कोचीन चले गए, जयपुर से उड़कर दिल्ली, दिल्ली से उड़कर कोचीन, और कोचीन में 22 तारीख को वह पदयात्रा में भी शामिल हुए और अपने नेता rahul gandhi के साथ उन्होंने कमरा बंद दो घंटे की बैठक की, दो घंटे की बैठक। अब फिर भी इसके बाद अगर कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष के चुनाव और फिर राजस्थान के मुख्यमंत्री के चुनाव को लेकर फिर भी अगर कोई असमंजस, कोई समस्या बनी रह गई तो दोस्तों इसके लिए दोषी कौन है? अब यह देखना है कि गहलोत के बीच में और नेतृत्व के बीच में अगर कोई संवादहीनता बरकरार रही तो यह दोष किसका है? बताते हैं लोग कि ये गहलोत साहब को नहीं बताया गया था कि 25 सितंबर की रात ही नए सीएम का नाम तय होना है और वो sachin pilot होंगे। कांग्रेस अध्यक्ष का दोस्तों चुनाव 27 अक्टूबर को होना है, 19 अक्टूबर को उसकी घोषणा हुई है, फिर 25 सितंबर को ही नया चीफ मिनिस्टर क्यों? ये <clears throat> किसी के भी दिमाग में ये सवाल आ सकता है। असल पेंच यही है, ये जो पूरा तमाशा खड़ा हुआ है असल पेंच यही है। क्या ये मैं पूछना चाहता हूँ कि sonia gandhi जी के साथ ashok gehlot की दो घंटे की मीटिंग, फिर rahul gandhi के साथ दो घंटे की मीटिंग, इसके बाद भी अगर ashok gehlot को ठीक से कन्वे नहीं किया गया कि आपके कांग्रेस अध्यक्ष बनने से पहले ही आपकी राजस्थान की कुर्सी जो है वो छीनी जानी है, इधर आप कांग्रेस का भी नॉमिनेशन भी, अध्यक्ष का नॉमिनेशन भी नहीं कर पाए होंगे और उधर आपको इस्तीफा देना होगा। कमाल का है। अरे भाई, इतना अधैर्य क्यों, इतनी जल्दबाजी क्यों? इसी बीच में वे कौन लोग थे जो बार-बार कोचीन से लेकर के और दिल्ली तक ये बयान दे रहे थे और 22 से लेकर 24 सितंबर की के अखबारों को अगर आप देखें, वेबसाइटों को देखें, तो बार-बार ये बयान कुछ लोग दे रहे थे कि एक व्यक्ति एक पद का सिद्धांत लागू रहेगा और चाहे वो कांग्रेस अध्यक्ष कोई हो चाहे कोई हो, सब पर यह लागू रहेगा। सवाल इस बात का है कि अगर अभी नामांकन नहीं हुआ है और छोड़िए, अभी तक श्रीमान ashok gehlot के नाम का औपचारिक ऐलान भी नहीं हुआ कि वो कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए पर्चा भरेंगे, औपचारिक ऐलान नहीं हुआ, और उसके पहले ही आप कह रहे हैं कि भैया कुर्सी छोड़ो, sachin pilot हमारे बनेंगे क्योंकि वो बहुत लाडले हैं पार्टी के कुछ टॉप लीडर्स के, इसलिए वही बनेंगे। ये बात तो साफ बताई जानी चाहिए थी। ashok gehlot, हमारे जो राजस्थान में सूत्र हैं, ashok gehlot को ये बात नहीं मालूम थी। उनको बात ये मालूम थी कि अगर वो कांग्रेस अध्यक्ष बन जाते हैं उसके बाद कौन मुख्यमंत्री बनेगा, इसके चयन में, इसकी प्रोसेस में उनको कॉन्फिडेंस में लिया जाएगा। जाहिर है वो कांग्रेस के अध्यक्ष होंगे। तो ये जो जल्दबाजी की गई है, आखिर किस वजह से की गई है और किन लोगों ने की है? अब कहा यह जा रहा है कि जब 2020 में ऑपरेशन कमल के तहत राजेश पायलट के समर्थक कुछ विधायकों ने हरियाणा के मानेसर के एक होटल में आकर के डेरा डाल दिया था और कांग्रेस लेड ashok gehlot की सरकार को गिराने का लगभग अभियान तेज कर दिया गया था और उसके पीछे बीजेपी के एक मंत्री का बयान भी आ गया था, टेलीफोनिक कुछ संवाद थे वो भी टेप हुए थे, ऐसा बताया जाता है। तो वो सब जो ऑपरेशन हुआ था उसमें sachin pilot को बहुत मुश्किल से बताए, बताते हैं कि priyanka gandhi ने और rahul gandhi ने समझाया बुझाया और किसी तरह से वो संकट टल गया। तो क्या ये माना जाए कि उसी समय उनसे वादा कर दिया गया था कि आपको भविष्य में हम मुख्यमंत्री बना देंगे? और अगर वादा कर दिया गया था तो इसका क्या मतलब है कि 10 या 12 विधायकों को लेकर जो बगावत कर देगा, क्या उसको मुख्यमंत्री इस आधार पर बना दिया जाएगा कि अट्ठानवे विधायक जिसके पास हों उसको भी कोई, उसको, उस, उसे, उसे, उसका कोई मतलब नहीं रहेगा? कौन सी डेमोक्रेसी ये है? आप कह रहे हैं कि पार्टी में आंतरिक लोकतंत्र लागू रहेगा, हम इंटरनल डेमोक्रेसी पर बहुत ध्यान देंगे, तो ये कौन सी इंटरनल डेमोक्रेसी है कि आप एक ऑब्जर्वर को भेजें जो कह रहा है कि वन टू वन बात होगी, यानी हमसे आप बात कीजिए, हर विधायक आए और हमको बताए कि वो किसको चाहता है। कोई विधायक किसी नेता के नेता के रूप में किसी और का नाम ले और आलाकमान के पास जाकर आप बता दें कि नहीं साहब बहुमत तो उनका है, क्योंकि आपको पहले से संकेत है कि किसको मुख्यमंत्री बनाया जाना है। तो अगर इतनी ही डेमोक्रेसी का ख्याल करना है तो आप बैलेट पेपर से क्यों नहीं आप करा लेते चुनाव मुख्यमंत्री का? आप आराम से करा सकते थे कि भाई पायलट साहब के समर्थन में ज्यादा विधायक हैं या किसी अन्य के समर्थन में कित, कि, कितने विधायक हैं। और ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि क्या कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव से पहले राजस्थान के मुख्यमंत्री के का चयन करना, नॉमिनेशन करना या ऐलान करना, ये क्या इसका मतलब है? जिस व्यक्ति को आप राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने जा रहे हैं उसकी पहले ही आप भद्द पीट रहे हैं, उसकी पहले ही इमेज आप डाउन कर रहे हैं, उसकी पहले ही आप हैसियत पर सवाल उठा रहे हैं। ये कौन सा कॉन्फिडेंस है, ये कौन सा भरोसा है? मैं समझता हूं दोस्तों कि कांग्रेस पार्टी के अंदर जिस आंतरिक लोकतंत्र की बात की जा रही है, ये जयपुर का घटनाक्रम भी बताता है कि ये उसमें उतनी ईमानदारी नहीं है, उतनी प्रामाणिकता नहीं है। और जाहिर है भारत जैसे देश में जहां लोकतंत्र कागज पर ज्यादा है, जमीन पर कम, हमारे देश की राजनीतिक पार्टियों के अंदर की भी ये बड़ी समस्या है और उसको मजबूत होने में वक्त लगेगा। अच्छी बात है कि Rahul जी कम से कम शब्दों में कह रहे हैं लोकतंत्र की बात, लेकिन जब अमली जामा पहनाना होता है तो ये क्या कि जो अंग्रेजी अच्छी बोल लेता है, जो अंग्रेजी ना है, जो भद्र लोक का है, उसको इतनी प्रायोरिटी देंगे, और जो राजस्थान के ठेठ खेत खलिहान से जुड़ा हुआ है, जो रोज वहां काम कर रहा है, उस विधायक की कुछ भी नहीं सुनी जाएगी। यकीनन कांग्रेस अध्यक्ष बनने के बाद ashok gehlot को मुख्यमंत्री का पद छोड़ना ही था और मुझे लगता है कि इससे वो बिल्कुल सहमत हैं आज भी। लेकिन क्या उनकी इच्छा का कोई मतलब नहीं रहेगा मुख्यमंत्री के चयन में?
जिस आदमी ने तमाम संकटों के बीच में राजस्थान में कांग्रेस की सरकार को बचाए रखा, राज्यसभा में कई चुनाव जिताए और उसको मुख्यमंत्री के चयन में उसकी कोई कुछ भी नहीं चलेगी। और जो लोग कांग्रेस की सरकार को भारतीय जनता पार्टी के सहयोग से मिलकर, सहयोग लेकर टॉपल करने, उसको गिराने में जुटे हुए थे 2020 में, उनकी इतनी चलेगी, इसका क्या मतलब है? तो दोस्तों, ये कहानी है जयपुर के तमाशे की। अब रही बात, जब सचमुच एहसास हुआ कि कहीं ना कहीं गलत हुआ है, इंटरनल कहीं ना कहीं तो एहसास हुआ ही है कुछ लोगों को जो पार्टी में बड़े पदों पर हैं या पार्टी के जो जिम्मेदार लोग हैं, हो सकता है उनको लगा हो कि ये उनकी इमेच्योरिटी थी, डिसऑनेस्टी नहीं थी, शायद इमेच्योरिटी थी। लोगों ने मान लिया कि जो वो कह देंगे वो सम्मान लिया जाएगा। तो अब वो जो डैमेज हुई है उस डैमेज को कंट्रोल करने में लगे हुए हैं। और हमने जो सुना है दोस्तों, इसके लिए कांग्रेस की वरिष्ठ नेता अंबिका सोनी और ए के एंटोनी से खास तौर पे संपर्क किया गया है। बताते हैं कि आनंद शर्मा को भी काम दिया गया है इस मामले में। एंटोनी साहब सक्रिय राजनीति से रिटायर होकर केरल में रहते हैं, उनको भी दिल्ली बुला लिया गया है। सुना है गहलोत साहब और सोनिया जी के बीच में भी कुछ संवाद हुआ है, उसके बीच में से क्या निकला मैं नहीं जानता, लेकिन इस बीच में कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए गहलोत साहब के साथ दिग्विजय सिंह साहब का, शिंदे साहब का, कमलनाथ साहब का, मुकुल वासनिक साहब का नाम चल रहा है। ये तमाम जो साहब हैं कांग्रेस के गणमान्य नेता हैं। अब इसमें से कौन अध्यक्ष बनेगा ये कहना बहुत मुश्किल है कांग्रेस पार्टी के बारे में, कुछ भी प्रेडिक्ट करना असंभव है फिलहाल। लेकिन कहा यह जा रहा है कि कांग्रेस का नेतृत्व, उसको यह लग रहा है कि उसने ashok gehlot जैसे व्यक्ति के लिए, जो हमेशा कमिटेड रहा है पार्टी के लिए, आलाकमान का वफादार रहा है, उसके साथ जरूर कोई न कोई गलती हुई है। तो अब डैमेज कंट्रोल के लिए कहा जा रहा है कि उन्हीं को अध्यक्ष के रूप में पेश किया जाएगा। कितना सच है मैं नहीं बता सकता, लेकिन एक बात कि मुख्यमंत्री के लिए क्या कांग्रेस आलाकमान अपनी जो स्ट्रेटजी है चुनाव कराने की, चयन करने की विधायक दल के बीच में, क्या उसको मुलतवी करेगा या नहीं करेगा? क्या अभी भी वो गलतियां करेगा? क्या वो अभी भी तमाशा कराएगा?
या कांग्रेस के अध्यक्ष का चुनाव पहले करा ले और फिर ashok gehlot के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफे के बाद वह नए मुख्यमंत्री के चयन की प्रक्रिया शुरू करेगा? ये एक प्रश्न अभी बाकी है। यह भी जयपुर में, खासकर जयपुर के पॉलिटिकल हलकों में एक चर्चा है कि वहां के विधायक शो काज नोटिस जो जारी हुई है उससे डरे नहीं हैं। आलाकमान ने तीन लोगों को शो काज नोटिस दिया है, जिसमें एक कैबिनेट मंत्री हैं, एक चीफ व्हिप हैं और एक कारपोरेशन के अध्यक्ष हैं। अब बताया जा रहा है कि sachin pilot की संभावना मुख्यमंत्री बनने की जिस शिद्दत के साथ कांग्रेस आलाकमान के कुछ आ, कुछ खास लोग, उनके नुमाइंदे जिस तरह उनके नाम को बिल्कुल स्वीकार कराने या मंजूर कराने का जबरन प्रयास कर रहे थे जयपुर जाकर, संभवतः वो नहीं किया जाएगा। अब यह निर्भर करता है कि क्या वाकई ashok gehlot sachin pilot के नाम पर तैयार हो जाएंगे और फिर विधायकों को मान मनोबल की जाएगी कि भाई मान ही लो इनको, और अगर वो नहीं मानते तो वो तो कांग्रेस के अध्यक्ष होंगे तब तक। तो वैसी स्थिति में क्या होगा? लोग बता रहे हैं कि शायद सोनिया जी यानी कांग्रेस की जो अंतरिम अध्यक्ष इस समय है, संभवतः इस पर सहमति बनेगी कि विधायकों के बीच से उनकी, उनकी राय लेकर ही नया मुख्यमंत्री चुना जाए, क्योंकि आगे चुनाव लड़ना है और चुनाव में कांग्रेस के विधायकों की, कांग्रेस के नेताओं की, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की एकजुटता बहुत जरूरी है। तो दोस्तों, उसके लिए हमने सुना है कि गोविंद सिंह डोटासरा ये अभी प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, उनका भी नाम चल रहा है मुख्यमंत्री पद के लिए। निश्चित रूप से इसमें पायलट साहब का भी नाम है, सीपी जोशी का नाम है जो स्पीकर हैं, इसके अलावा भी कई नाम हैं। इनमें से कौन बनेगा मुख्यमंत्री ये कहना बिल्कुल कठिन है, लेकिन एक नागरिक के तौर पे, एक पत्रकार के तौर पे और एक लोकतंत्रवादी व्यक्ति के तौर पे हमारा कहना है कि कांग्रेस आलाकमान को, कांग्रेस के नेतृत्व को इस देश की सबसे पुरानी पार्टी होने के नाते कम से कम अपने संगठन के अंदर आंतरिक लोकतंत्र को बढ़ाने, मेंटेन करने के लिए निश्चित रूप से कोशिश करनी चाहिए और इस तरह का तमाशा नहीं होना चाहिए कांग्रेस पार्टी की तरफ से जो दूसरी पार्टियों के लिए भी हास्यास्पद लगे।
जयपुर के तमाशे पर दूसरी पार्टियों के लोग भी हंस रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी तो मस्त है, खुश है। उसको Rahul gandhi की पदयात्रा का की अब ज्यादा परवाह नहीं है। जो इंपैक्ट Rahul gandhi की पदयात्रा का दिख रहा था शुरू के दौर में, इस घटना के कारण निश्चित रूप से उस पर असर पड़ा है। इसलिए बेहतर है कि कांग्रेस मैनेजमेंट के नाम पर मिसमैनेजमेंट उसका नेतृत्व न करे। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।